ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ୍ ଯାତ୍ରାରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ୍ ଏକ୍ସପ୍ରେସରେ ଆଜି ଯେଉଁମାନେ ସକ୍ସେସ୍ ହେଇଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଆୱାର୍ଡ଼ ଗିଭିଂ ସେରିମନି ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ୍ ଉତ୍ସବ। ଏ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଜର୍ଣ୍ଣି ଗୋଟେ ବଡ଼ ଜର୍ଣ୍ଣି ଏବଂ ଯେଉଁମାନଙ୍କ ପାଖରେ ଆଇଡ଼ିଆ ଅଛି, ଯେଉଁମାନଙ୍କ ପାଖରେ ନୂଆ ନୂଆ କ୍ରିଏଟିଭ୍ ଆଇଡ଼ିଆଜ ଅଛି, ତାଙ୍କୁ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ପ୍ରୋତ୍ସାହନ ଦେଉଛନ୍ତି, ସ୍ପେସ୍ ଯୋଗାଉଛନ୍ତି, ଆଗକୁ ବଢ଼ିବାର ସୁଯୋଗ ବି ଦେଉଛନ୍ତି। ଇଏ ହେଉଛି Odisha ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ୍ର ମନ୍ତ୍ର। ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି Odisha ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ୍ର ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ୍ ଚେୟାରମ୍ୟାନ୍ ଡକ୍ଟର ଓମକାର ରାୟ। ଆମେ ତାଙ୍କ ସହିତ କଥା ହେବା, ଜାଣିବା। ଦୀର୍ଘ ଦିନ ଧରି ଆମେ ତାଙ୍କୁ ଦେଖୁଛୁ ବିଭିନ୍ନ ଜାଗାରେ ସ୍କୁଲ କଲେଜ କଥା ହେଉ ବା ମିଟିଂ ହେଉ ବା ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ୍ ଆଇଡ଼ିଆଜ ହେଉ ବା ଇନୋଭେଟରମାନଙ୍କୁ ନୂଆ ମନ୍ତ୍ର ଦେବା ହେଉ, ସବୁଆଡ଼େ ସେ ଲାଗିଛନ୍ତି। Sir, welcome to Nandighosh TV. ये स्टार्टअप उत्सव आज ये एक रिकॉग्निशन है, अवार्ड है इनोवेटर्स के लिए, कैसे लग रहा है आज के कार्यक्रम?
ये बहुत अच्छा कार्यक्रम हुआ है। असल में पूरे साल जो हम लोगों ने काम किया है उसमें हमने स्टार्टअप्स को में आउटरीच किया है, हमने छात्राओं में, छात्रों में, पूरे प्रदेश में हमने स्टार्टअप यात्रा चलाई, स्टार्टअप एक्सप्रेस चलाया, इंक्यूबेटर्स के साथ काम किए, जिन स्टार्टअप्स को ग्रांट दिया, बहुत सारे स्टार्टअप्स को बहुत सारे विदेशी मंचों पे हमने प्रोत्साहित किया। फिर हमने स्टार्टअप्स को आ, का पूरा ट्रैक रखा कि उनको क्या ग्रांट मिल रहा है, उनको क्या फंडिंग चाहिए, उस फंडिंग की व्यवस्था की, हमने अपना फंड ऑफ फंड लॉन्च किया। तो ये साल भर जो हमारे काम चले हैं उसमें हमने सैकड़ों लोगों के जीवन को छुआ है, उनमें परिवर्तन किया और एक सकारात्मक हमने एक इंटरवेंशन किया है। तो ऐसे सारे लोगों को चिन्हित करके आज हम एक पूरे साल की जो अपनी सफलता रही है, जो अपना योगदान रहा है या जो उनका रिकग्निशन रहा है दुनिया भर में, उन सारे लोगों को यहाँ पुरस्कृत करने के लिए, उनको सराह उनकी सराहना करने के लिए, उनको फेलिसिटेट करने के लिए आज एक स्टार्टअप उत्सव हम लोग मना रहे हैं। इस स्टार्टअप उत्सव में स्टार्टअप यात्रा के 50-50 जो फाइनलिस्ट हैं एक्सप्रेस के और यात्रा के वो थे। फिर उनमें 10 लोग जो फाइनली चुने गए हैं जब पिछले दो दिनों से एक्सेलरेशन प्रोग्राम से वो लोग थे। फिर उनको हमने चेक्स दिए हैं, अवार्ड दिए हैं, रिकग्निशन का सर्टिफिकेट दिया है ताकि उनका मनोबल बढ़े, वो Entrepreneurship की तरफ, स्टार्टअप्स की तरफ प्रोत्साहित हों। फिर हमने जो इंक्यूबेटर्स ने अच्छा काम किया पूरे साल में स्टार्टअप को, उनको हमने पुरस्कृत किया है। फिर जो स्टार्टअप बाहर की फंडिंग लेके आए उनको पुरस्कृत किया है, प्रोत्साहित किया है। फिर जो इन स्टार्टअप्स ने विदेशों में अपने ऑफिस खोले उनको प्रोत्साहित किया। अब ये जो पूरा स्टार्टअप उत्सव 2024 का है, पिछले वर्ष हमने इसी तरह से एक स्टार्टअप मेला नाम का इवेंट किया था, अब अब हमने आगे उत्सव नाम दिया। ये सारा जो उत्सव एक सेलिब्रेशन है कि हम जब साल भर जो काम करते हैं, जिन लोगों से हम को एक्सेस करते हैं, आउटरीच करते हैं, कनेक्ट करते हैं इकोसिस्टम, सबको एक प्लेटफॉर्म पे ले आके जो हमने सफलताएं प्राप्त की हैं, जो हमने योगदान दिया है और जो हमको रिकग्निशन पूरे दुनिया में, देश में मिली है, उसको एक सब साथ बैठ के सेलिब्रेट करते हैं। फिर आने वाले दिनों में ये लोग जो हमारे छात्र छात्राओं को जिन्होंने कनेक्ट किया वो फिर स्टार्टअप बने, उस पूरे इकोसिस्टम को उनको एक्सपोज करते हैं, उनको उनको प्रस्तुत करते हैं। तो ये पूरा सा जो इस इसमें माननीय मंत्री जी भी आए थे, प्रताप केशरी देव जी, हमने सबको उनके हाथों पुरस्कृत किया। वो बहुत ही एक जोरदार सेशन अभी सुब्रतो बागची जी ने लिया, आस्क मी एनीथिंग, उसमें उनके प्रश्नों का, उनके, उनकी जिज्ञासाओं का समाधान किया। और इस तरह से जो आने वाले सेशन है उसमें जो हमारे होम ग्रोन स्टार्टअप्स हैं, मिल्क मंत्रा के फाउंडर हैं श्री, श्री कुमार मिश्रा जी आए, फार आई के फाउंडर को फाउंडर गौतम कुमार जी आए, और अभी आने वाले सेशंस में जो हमारे स्टेट के सेलिब्रेटेड स्टार्टअप्स हैं जिन्होंने सफलता पाई, वो लोग एक पैनल डिस्कशन करेंगे, फिर ऑडियंस को जो पार्टिसिपेंट्स हैं हमारे startups young boys and girls, उनको प्रोत्साहित करेंगे, उनको मोटिवेट करेंगे और रियल टाइम स्टोरीज बताएंगे कि उन्होंने रियल लाइफ स्टोरीज बताएंगे बेसिकली कि उन्होंने कैसे सफलता पाई है। तो इस तरह से एक बड़ा अच्छा माहौल बनेगा।
सर, जैसे हम समझ रहे हैं ये आपकी उद्देश्य जो है Startup Odisha के कहीं ना कहीं सक्सेस हुआ मिला है, उसे ग्लोबल प्रेजेंस भी हम हमारे बच्चों को मिला है। ये हम बता सकते हैं ये सक्सेस के और जा रहे हैं और आगे भी जा सकते हैं। Odisha शायद पहला राज्य है जो इतना सपोर्ट दे रहा है स्टार्टअप।
अब हमने पिछले वर्ष 122 स्टार्टअप्स को ग्रांट दिया, इस वर्ष अभी तक हम करीब 52 स्टार्टअप्स को ग्रांट दे चुके हैं। हमारी 700 जो 1800 में 700 स्टार्टअप्स हैं उनमें महिला फाउंडर्स और महिला डायरेक्टर्स हैं, तो ये पूरे नेशनल एवरेज से ज़्यादा है। और हमारे स्टार्टअप्स के बारे में पूरे देश को पता चल रहा है क्योंकि एक्सटर्नल फंडिंग मिल रही है। अभी पिछले वर्ष ही क्योरबे को, बोनवी को और लरकाई को बाहर से फंडिंग आई, हम तो हमने ग्रांट दिया है। और इसलिए जो माननीय मुख्यमंत्री जी जो हमारे Odisha के, उनका जो सपना है कि इसको टॉप 3 स्टार्टअप इकोसिस्टम में कन्वर्ट करना, हम उस दिशा में बढ़ रहे हैं। अभी विगत दिनों हमें टॉप परफॉर्मर का अवार्ड भी मिला है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हमें टॉप परफॉर्मिंग स्टेट के रूप में चिन्हित किया है, अवार्ड मतलब हमें पुरस्कृत किया है।
सर, आज हम देख रहे थे अवार्ड गिविंग सेरेमनी में बच्चे सिक्स स्टैंडर्ड में पढ़ रहे हैं, उनके आइडियाज़ देख कर हम भी ताजुब हो गए। ये एक प्रोत्साहन की वजह से ये सब आगे आगे
बिल्कुल, हमने पूरे 30 जिले में स्टार्टअप यात्रा की, इसको माननीय मुख्यमंत्री जी ने लॉन्च किया था और स्टार्टअप एक्सप्रेस यात्रा की जो स्कूल्स के लिए था, उनमें जा कर के हमने बूट कैंप्स किए, वैन कैंप्स किए और फिर उनका आइडिया पिचिंग रखा। उस आइडिया पिचिंग एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन गया जिसमें उन्होंने अपने आइडियाज़ को हमारे सामने प्रस्तुत किया। फिर हमने उनको 2 दिन ऐसा है एक्सेलरेशन में रखा, 50 चुने हुए, टॉप चुने हुए, हमको 4600 आइडियाज़ आए। ये बहुत बड़ी बात है। और हमने करीब 35,000 बच्चों को कनेक्ट किया पूरे प्रदेश में। तो ये एक बड़ा सेंसिटाइजेशन, अब यही लोग कल को स्टार्टअप बनेंगे। हम ये इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हैं, ओ हब 4 लाख स्क्वायर फीट का, हमारी बेस्ट इन क्लास पॉलिसी, हमारा, हमारा ग्रांट बहुत ज़्यादा हम दे रहे हैं। तो सब देने के लिए जब हम सब तैयार हैं तो हमें एक तपसलाई भी स्टार्टअप्स की बनानी है, उसके लिए हम छात्राओं को छात्र छात्राओं को तैयार कर रहे हैं। और इसीलिए जो संख्या है बहुत ही उत्साहवर्धक संख्या है। अभी आप ये देखिए कि 4600 जो आइडियाज आए हैं उनमें से बहुत सारे लोग कल को स्टार्टअप बन सकते हैं। उनमें 10-10 जो छात्रों को आपने देखा, जो उन्होंने माननीय मंत्री जी के हाथों पुरस्कार ग्रहण किया, उनके आइडियाज़ को एक्सपर्ट्स ने उनको इवेल्युएट किया और मूल्यांकन के बाद बताया कि ये श्रेष्ठ आइडियाज़ हैं। मुझे लगता है आने वाले दिनों में ये छात्र छात्राएं मिलकर एक साथ फिर आइडियाज़ को कन्वर्ट करने के लिए स्टार्टअप बनाएंगे।
तो इसीलिए हमने यात्रा के फाइनलिस्ट को 3 लाख रुपए का सीड फंड दिया और जो एक्सप्रेस वाले हैं उनको 10,000 रुपये का एक प्रोत्साहन राशि दी है और एक उनको एक, एक हमने सर्टिफिकेट दिया ताकि वो आने वाले दिनों में इधर कन्वर्ट हो। हम इतना ही नहीं करेंगे, अब उनको हम एक प्री प्रेन्योर प्रोग्राम से कनेक्ट करेंगे ताकि उनको हम ट्रेन कर पाएँ, ताकि वो एंटरप्रेन्योर और स्टार्टअप कंपनी बना के आगे आने वाले दिनों में अपने आइडियाज़ को सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट में या टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट में या मैन्युफैक्चरिंग स्टार्टअप के रूप में कन्वर्ट कर पाएंगे।
स्किल्ड इन Odisha तो हम देख रहे हैं एक ग्लोबल ब्रांड बन गया है। ये Startup Odisha भी धीरे धीरे ग्लोबल ब्रांड बनने जा रहा है। जैसे आप बता रहे थे गवर्नमेंट की सपोर्ट हो, इंक्यूबेटर हो।
भारत सरकार ने तो हमें टॉप परफॉर्मर स्टेट की तरह से चिन्हित किया है और इसलिए अभी भारत जो है दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम बन गया। हमारे प्रदेश से पाँच, हमारे प्रदेश के पांच छात्र और छात्राएं बाहर जाके कम से कम वो यूनिकॉर्न बन चुके हैं। उनमें से दो अब बहुत सफल यूनिकॉर्न्स तो यहीं, I mean उद्यमी तो यहीं आए हुए थे। अभी छः और लोग पैनल डिस्कशन में बैठ रहे हैं। मुझे लगता है कि हमारे स्टार्टअप इकोसिस्टम में Odisha में कुछ वर्षों में बहुत तेज़ी आई है और अब हम जो बाहर से जो फंडिंग ले रहे हैं वो इस बात को प्रमाणित करता है कि हमारे स्टार्टअप्स में बड़ी दम है। आने वाले दिनों में ये मुझे लगता है कोई बड़ी बात नहीं है कि हमारे यहाँ से यूनिकॉर्न्स पैदा होने लगे और धीरे-धीरे ये बात फैल रही है ज़मीनी स्तर पे, छोटे-छोटे शहरों में, छोटे-छोटे कस्बों में, दूर दराज की जगहों पे, मलकानगिरी में, कोरापुट में, कालाहांडी में, इन जगहों पे लड़के और लड़कियां इसमें भाग लिए हैं। उनको पता चला है कि स्टार्टअप बनाना कैसे होता है, आइडिया क्या होता है, उनके आइडिया में जान है कि नहीं, उसका भी प्रमाण देखा है उन्होंने। तो ये पूरा इकोसिस्टम उनके पास तक पहुंचा है और यही प्रयास हम और सघन और, और इंटेंस गहरा करेंगे ताकि आने वाले दिनों में हमारे क्षेत्रों से बहुत सारे बच्चे इसमें भाग लें और तब जाके हम जो 5000 स्टार्टअप 2025 तक बनाना चाहते हैं, माननीय मुख्यमंत्री जी का जो ड्रीम है, जो विजन है, उसको पूरा करेंगे।
एस टी पी आई से स्टार्टअप डॉक्टर ओमकार राय के लिए तो मैं ये बोल सकता हूँ और एक सक्सेस चैप्टर है सर।
एस टी पी आई एक सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट प्रमोशन के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन था, उसमें मैंने काम किया। उसमें टेक्नोलॉजी स्टार्टअप इकोसिस्टम बनाना, प्लग एंड प्ले बनाना, इंक्यूबेशन बनाना मैं कर ही रहा था। मुझे लगता है Startup Odisha में मुझे और ज़्यादा फ्रीडम है और ज़्यादा एम्पावरमेंट है, मैं उनमें निर्णय लेने में और ज़्यादा सशक्त हूँ और इसलिए मुझे लगता है कि जो पूरा विजन है सरकार का, उसको मैं बहुत तेज़ी से, हम सब मिल के एक टीम के रूप में बहुत तेज़ी से लागू करेंगे।
सर इंक्यूबेटर की बात आप बोल रहे थे, 4 लाख स्क्वायर फीट मीटर की अब बना रहे स्क्वायर फीट की, अगर 2025 तक जो टारगेट ले रहे हैं कहाँ तक पहुँच सकते हैं, आप कैसे देख रहे हैं उसका में आप?
4 लाख स्क्वायर फीट। ये जो चार हज़ार चार लाख स्क्वायर फीट का इंक्यूबेटर है, ये तो इसी साल लॉन्च हो जाएगा और उसमें एक किसी भी समय हम कम से कम 3 से 400 स्टार्टअप इस दोनों टावर्स में जिसके बीच में आप हमसे बात कर रहे हैं यहाँ रहने लगेंगे और इससे एक न्यूक्लिएटिंग इफेक्ट, एक हब, एक बहुत बड़ी एक्टिविटी बढ़ेगी, फिर इकोसिस्टम यहाँ अट्रैक्ट होगा, इन्वेस्टर्स आएंगे, मेंटर्स आएंगे और ये सारी गतिविधियाँ बढ़ जाएंगी। तो ये एक हब की तरह से काम करेगा, न्यूक्लियस की तरह से काम करेगा। इसके साथ साथ हमारे 26 इंक्यूबेटर को हमने रिकॉग्नाइज किया। आने वाले दिनों में हम चाहते हैं कि हर ज़िले में इंक्यूबेटर बने, हर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में इंक्यूबेटर बने, सब जगहों पे ये गतिविधियाँ शुरू हों। उसके लिए हम नई पॉलिसी लेके आ रहे हैं, अब उस पॉलिसी पे काम चल रहा है और इस पॉलिसी में हम देखेंगे कि आने वाले दिनों में हम भारत की सर्वश्रेष्ठ पॉलिसी लेके आएँ और पूरे ज़िले, पूरे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में हर जगह ये इंक्यूबेशन का मूवमेंट खड़ा हो। इसके साथ ही साथ हम एक मेकर कल्चर, प्रोटोटाइपिंग का culture, digital fabrication culture, fab fab lab का एक जाल बिछाना चाहते हैं। उसके लिए हमने कदम उठा लिए हैं, उसकी तैयारी कर रहे हैं, उसकी एक प्रॉपर प्लानिंग कर रहे हैं। आने वाले दिनों में हम इस चीज़ को बहुत तेज़ी से लागू करेंगे। हम चाहेंगे कि maker culture, fab labs, fab facility और डिजिटल फैब्रिकेशन का जो एक आइडिएशन का प्रोसेस है वो पूरे प्रदेश के हर स्कूल में, हर कॉलेज में, हर इंडस्ट्री में, हर रिसर्च इंस्टीट्यूशन में, हर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस में हो, ताकि हमारा जो प्रदेश है वो एक बार जब उठे तो इन सारी तैयारियों के साथ, सारे सपोर्ट के साथ और सारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, इनेबलिंग इकोसिस्टम, उसके साथ तेज़ी से आगे बढ़ जाए।
सर, आखिरी सवाल लेना चाहेंगे, ऐसा कुछ सेक्टर है जिसके ऊपर आप फोकस कर रहे हैं? आप डिजिटल की बात कर रहे थे, हम देख रहे थे केमिकल्स एंड पेट्रोकेमिकल्स, प्लास्टिक, बहुत सारे सेक्टर्स के आप ले रहे हैं। ऐसा कुछ सेक्टर है जिस पर आप फोकस कर रहे हैं, आगे जाके उसके ऊपर ज़्यादा भी फोकस कर सकते
ये दो चीज़ें हैं। एक तो हम अपना जो एग्जिस्टिंग सेक्टर है, जैसे एग्रीकल्चर है, फूड प्रोसेसिंग है, एजुकेशन का सेक्टर है, बायोटेक में हम बहुत मजबूत हैं, उनमें हम तेज़ी से काम करना चाहते हैं। हम एक लेवल तक आ गए हैं, क्रिटिकल मास तक आ गए हैं, लेकिन साथ ही साथ हम कुछ नए सेक्टर्स पे भी फोकस करना चाहते हैं। जैसे स्पोर्ट्स में हमने बड़ा काम किया, हमारे प्रदेश में बड़ा काम हुआ है और उससे स्पोर्ट्स के आसपास की बहुत सारी चीज़ें तैयार हो गई हैं। अब हम चाहेंगे कि हमारे प्रदेश में स्पोर्ट्स टेक्नोलॉजी का स्पोर्ट्स स्टार्टअप इकोसिस्टम बहुत तेज़ी से आगे बढ़े, इसके लिए हम प्रयास करने जा रहे हैं। साथ ही साथ हम ये भी चाहेंगे कि जो नए नए सेक्टर्स हैं, जैसे इमर्जिंग टेक है, हमारे आईटी इंडस्ट्री बहुत आ, आ रही है। आपने सुना होगा कि नित नए नई कंपनियां उड़ीसा की तरफ आ रही हैं, क्योंकि हमारे पास टैलेंट है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, सपोर्टिंग गवर्नमेंट पॉलिसीज हैं, और इसलिए लगातार आप देख रहे होंगे कि आईटी इंडस्ट्री की बाहर की मल्टीनेशनल रिसर्च इंस्टीट्यूशन आ रही हैं। तो उन सब का लाभ उठाते हुए इमर्जिंग टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में हमारे स्टार्टअप इकोसिस्टम बहुत तेज़ी से बढ़े। और इसके बाद एक और क्षेत्र है जो जो अभी उस पर काम करने की आवश्यकता है, वो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है। हमारे प्रदेश में बहुत ज़्यादा, कलिंग नगर है, झारसुगुड़ा, उसके आसपास बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं। और ऐसे में इंडस्ट्री 4.0 के ऊपर हमारे स्टार्टअप्स काम करें, जो उसका जो ट्रैकिंग, हाँ, डाउन स्ट्रीमिंग, एमएसएमई भी बने और स्टार्टअप भी बने, इस पर भी हमारा फोकस रहेगा।
डाउन स्ट्रीम
आप सब जानते हैं कि जो पूरी इंडस्ट्रीज़ हैं उनमें इंडस्ट्री 4.0 टेक्नोलॉजीज़ का कनेक्टेड साइबर फिजिकल सिस्टम है, कनेक्टेड टेक्नोलॉजीज़ है, इसके ऊपर बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़।
एक जगह बैठ के बहुत सारे
साथ ही साथ हमारे पोर्ट्स भी हैं, केमिकल का बहुत बड़ा काम है हमारा, तो उन सब में ये नई नई टेक्नोलॉजीज हैं, हमारे स्टार्टअप्स काम करें। कारपोरेट इनोवेशन, ये कारपोरेट्स हैं हमारे स्टार्टअप का एक कोलेब्रेशन है, कनेक्ट बहुत तेज़ी से बढ़े, इसलिए कारपोरेट इनोवेशन के ऊपर हम काम करना चाहते हैं। कारपोरेट इनोवेशन प्लेटफॉर्म बनाना, कारपोरेट इनोवेशन प्रोग्राम बनाना। साथ ही साथ आपने तो सुना ही होगा कि हमारा जो ग्रोथ फंड है, जिसको फंड ऑफ फंड कहते हैं, उसको सिडबी अभी मैनेज कर रहा है और उसमें बहुत तेज़ी से विस्तार हो रहा है, बहुत तेज़ी से काम हो रहा है। तो आने वाले दिनों में हम फंड की सप्लाई भी बढ़ाना चाहेंगे। तो ये सारी चीज़ें अगर मिल के देखें तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं हम एक बहुत ही समेकित ढंग से, इंटीग्रेटेड ढंग से, होलिस्टिक मैनर में स्टार्टअप इकोसिस्टम के विकास के लिए काम कर रहे हैं और आने दिन, आने वाले दिनों में हमको उचित परिणाम, अपेक्षित परिणाम जरूर मिलेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, हमसे इतने बात ଆମ ସହିତ କଥା ହେଉଥିଲେ ଡକ୍ଟର ଓମକାର ରାୟ, ଏକ୍ଜିକ୍ୟୁଟିଭ୍ ଚେୟାରମ୍ୟାନ୍।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए।
एकदम ବିସ୍ତୃତ ଭାବେ ବୁଝାଉଥିଲେ ଷ୍ଟାର୍ଟଅପ୍ ଓଡ଼ିଶାର ଜର୍ଣ୍ଣି କେଉଁଠୁ ଆରମ୍ଭ ହେଲା, କେମିତି ହେଲା, ଏବେ ଆମେ କେଉଁଠି ଅଛୁ, କେଉଁଠିକି ଯିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛୁ ଏବଂ ସବୁଠୁ ବଡ଼ କଥା କହିଲେ ପିଲାମାନଙ୍କର ଯେଉଁ ଆଇଡ଼ିଆ, କ୍ରିଏଟିଭ କ୍ରିଏଟିଭିଟିକୁ ଆମେ କେମିତି ପ୍ଲାଟଫର୍ମ ଦେବା, ପ୍ରୋତ୍ସାହନ ଦେବା, ନୂଆ ଜାଗା ଦେବା। ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ଏବଂ ଟପ୍ ପରଫର୍ମ ହୋଇଛନ୍ତି ସାରା ଦେଶରେ, ଏ ଧାରା ଆଗକୁ ବି ଜାରି ରହିବ, ଏ ବିଶ୍ୱାସ ଭରସା ବି ସମସ୍ତଙ୍କର ଅଛି। ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ କ୍ୟାମେରାମ୍ୟାନ୍ ସନ୍ତୋଷଙ୍କ ସହ ଯଯାତି ମହାନ୍ତି, Nandighosha TV।